पस्चिमिविक शौप के कारण मोसम पल्टा कर्मी से छुटकारा श्विगंगा नगर और हरुमानगर जिलों में शुक्रवार और शनिवार को कई जखें तेज हवाईं चलने बरसाथ और अलवरिस्टी होने से मोसम पलट गया है लू और गर्मी से छुटकारा मिल गया है तापमान गिरने से मोसम सुहावना हो गया है लेकिन मोसम विभाग में शनिवार और रविवार को तेज आंधी के साथ बरसाथ के चेताव निदी है इस दोरान बिजली गिरने जैसे घटनाएं भी हो सकती है ऐसे में लोगों को सावधान रहने की हिदायत दी गई है शनिवार सुबह बादलों की गरज और बिजली की चमक के भी संग्रिय शेत्र में बरसाथ मोसम में यह परिवर्तन बश्चमि विक्षोप के स्क्रिय होने के कारण आया है मोसम विभाग के अनुसार 11 और 12 माई को शिगंगा नगर बिकाने चूरू हनुमान कर समीर विभिन शेत्रों में धूल बरी आंधी और बरसाथ आसिती है मोसम के इस करवट में एक खत्रा भी शिपा हुआ है वह खत्रा है आस्मानी बिजली का इस बात क्या शंका है कि आंधी बरसाथ के बीच बिजली भी गिर सकती है ऐसे में लोगों को सतर्क रहने के लिए कहा गया है उधर मोसम का पुरवानुमान बताने वाली प्राइवेट एजेंसी स्काइमेट वैदर के अनसार ये प्री मानसुन गतिवीदिया एक प्रेरित साइकलोन सर्कुलेशन के कारण हुई है जो दो दिनों से राजस्तान के पश्ची में हिस्सा और पाकिस्तान से सटे हुए थे आने वाले दिनों में इन मोसमी गतिवीदियो में तिवरत आएगी राज्य के कई और हिस्सों में तेज आंधी और बारिश शुरू होगी यह मोसम 15 माई तक ज़ारी रहने की उमीद है